पूरा मामला जनपत कानपुर देहाद के तैसिल से सिकंद्रा थरा छेतर हमराहट के ग्राम बिलाजपुर गाउं का है जहां दली समाज लोगों को जीवन केवल क्रशी पर ही अधारी थे ग्रामीड क्रशक खेथार भूमिहीन पर मजदूरी खेथी किसानी से अपना जीवन यापन कर रहे थे खनन पट्टे में खनन ठेकेदर माफिया ने ग्रामीडों के हलक से निवाला चीनने में कोई कसन नहीं छोड़ी फिर एक बार खनन माफियाओं के होसले कुछ इसकदर बुलंद हो गए कि अब उन्होंने किसानों की खड़ी फसल को तभा करना शुरू कर दिया है आज हम आपको दिखाएंगे तैसिर सिकंदर चीत के बिलास्टूर के कुछ इलाखे में ऐसे खनन माफियाओं का राज चल रहा है योगी राज में खनन माफियाओं का राज कायम भी है नियम और कानून को ताक में रखकर खुले आम वै कालिस होने का कारोबार कर रहे हैं जहां एक तरफ यमन रदी का सीना चलनी किया जा रहा है तो वहीं दूसरी तरफ किसानों की फसलों को भी बरबाद किया जा रहा है अपने कारनामों को अंजाम देने के लिए इन खनन माफियाओं को रास्ते की जरूरत थी और इसके लिए उन्होंने खुन पसीने से बोई गई किसानों की फसलों को बरबाद कर लिया आलम ये है कि खनन माफिया एक एक करके किसानों की फसलों को उजाद रहे हैं और कोई बोलने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा अक्सर ये खनन माफियाओं के गुर्गे फाइरिंग कर दैसत वैलाने की कोसिस करते हैं ऐसे खबरे लगातर सामने आती रहती हैं कानपुर देहाद के अबैद रेद खनन करने वाले मावियाओं के किसान के खेट उजालने पर किसानों का गुस्तस साथवे आसमान पर है किसानों ने मुक्ष मंत्री से सिकायच पत्र देते हुए बताया और रेद खनन पट्टे की पोल खोल कर रख दी है किसान ने आरोब लगाते हुए बताया कि कानपुर देहाद के सिकंदरा तहसिल थाना छेत्र अमरहट में यमना नदी में पालू घाट में खनन का पट्टा थेकेदार सुनिल गुपता को पास साल के लिए दे दिया गया थै ठेकेदार पर सैकलो बीगा जमीन पर खड़ी फसलों को खोद खोद कर रास्ता बनाने का आरोब लगाया गया है किसानों के आरोग के बाद जिरादकारी ने नायाब तहसिल दार कानून गो लेक बालधाना प्रभारी अमरहट पुलिस टीम गठित कर किसानों की जमीन की 25 कर मामले की जाच रिपोर्ट उच्छर रिदकारी को सौपने की बाद कही है बड़ा सवाल ये है कि आखिरकार रेद खनन माफिया कब तक किसानों को परिसान करते रहेंगे परिसासान वहां से पैसे से लिल गया है बड़ी मोटी रखन दे करके तो इसे कितनी किसान है जिनकी फसल बरबाद कर दी है अब रेकम 30-40 किसान है वो मरेगा तो आदा गाओं मैं आपने कहा का शिकाइब की है मैं पहले भी दूआ नुपरोंसरी को किया है लानमंदियी को किया है और पाइसवी कजिगा तो भी किया था कि घर हों गजचली के दाइंडन रहे हैं वहां से अपनी की संत्यी है वहां से कोई अपन्राथन तॉनल नहीं पाया अब नयायम हमी चाहते हैं गरीबों की घुम बचाई जाओ गूंजा और फेचारे ये गरीब क्या करेंगे और एक सिद्धनात मंदिर की रास्ता है उसको भी काट की बढ़ाद कर जाए हैं और प्रमों के स्थान है गटा फारा की नाम ते प्रिशिद्ध है कानपुर्दी इसके बाद गये ते बड़ा सिर्जिस्टान है और इएफ और बारबार प्रिश्दा करते हैं वहां के लिए रोड भी देनप काया है लेकिन ये लोग उसी रोड को काट रहे हैं उसी कुझिया को गिड़ा रहे हैं क्या है आपके नाम नर्ण सिंह नहीं किस गाउं रहने व किसानों की खड़ी फसन को उजारते हुए जम्ना की तरफ जा रहे हैं काफी फसलों को पूर थी है अभी तक आप उच्छा दिकारिस कहीं शिकायत की कोई सर सिकायत की थी तो स्यो साथ में भी जेल बेजने की दंकी थी कि अबैर तरिंजे से तुमें नख्मा लगा करके जेल वेपी अडायगा आप राजस का नुक्शान करने वाले हुए इसके लाब आप कहा शिकायत की क्या चाहते हैं क्या चाहते हैं आप नियाए में सर नियाए ही चाहते हैं कि हमारे लोगों का जो नुक्शान हो रहा है वो नुक्शान ना हो रास्ता कहीं दूसरी जगह से जो बनाना है उनको दूसरी जगह से बना लीजिए कितने ऐसे किसान जिनकी फसल उचालती गई है क हम से कम 30-40 लोग है किस चेस सो जाली गई है सर जेसी भी सो जाली गई है प्रेंड भी गई है झाले जाले गई है।